बोगोद लोचा हो गया है रास्ता भटक गए और यह आ गया जो है ना पता नहीं कुछ दूसरी जगह पे आ गया गया गुलमक का रास्ता कहीं पीछे रहे गया हलो एबरीवन वन सगें वेलकम टू माचेनल सो गाइस मैं हूँ इस वाक स्रीनेगर में और निकल पड़ा हूँ गुलमक के लिए मेरे साथ है जहूर और भुदेफ तो निकलते हैं गुलमक के लिए रास्ते में हूँ आ गाइस के अ कैना लाइस के लिए टार रख माचेनल सो लिए रहे जहाँ पार जाँ का बाइस वेलकम टू रहे अभी लगबक हम गुलमाक से लगबक 20 किलोमेटर चाहिद दूर होगा रश काफी है रास्ते में काफी बीड भलककम वाली हो रही है मुसम अच्छा हो रहा है इसलिए तूरेस की बीड हो रही है इस वजह से शायद जाम लग लाए पीजवीट में गाडियों की तो हम भी चल पहुंचना तो ही है उसी जगह पे ए फ्यू मोमेंट्स लेटर बहुत लोचा हो गया है रास्ता भटक गए और यह आ गया जो है ना पता नहीं को दूसरी जगह पे आ गए यार गुलमाक का रास्ता कहीं पिंचे रहे गया वहां से यू ट्रन था वहां नीले पाए अब डि तो चलो होता है बाई अन्जान रास्ते में ऐसा कुछ होते रहता है तो ट्रन लेते हैं और निकलते हैं फिर अब हैसी जगह पे में हम रुके हुए हैं अभी गाड़ी पार्क कर दिये सामने यह बॉंड वी वांट बॉंड वी वांट बॉंड विजा अरे कहना क्या चाते ह अब ग्रिल वाजवान सब कुछ है इस पर रुके हैं कुछ खाते पीते हैं फिर आगे निकलते हैं रास्ता बटक गए थे यार काफी जार बटा यह बॉजा लोगे विख देख नारास है इसको खाना नहीं हिला यह है चोटा चुझा बश्टेसदा को बना बुस्टा एक तर देखो ना थे तो अब गया झाली है तो खाना सुझा हमने किली है घठी है आई तो दॉस्तर घृब नीस की किला घान जाना गई ज अब यहां से निकलते हैं फिर आगे की तरफ सो गाइस निकल पड़े हैं और काफी टायम हो जाला है रास्ता बटक गये थे काफी दूर पहुंच गया था 20-30 किलोमेटर दूसरी तरफ अब जाके सही रास्ता पकड़े हम अब निकलने का सोज रहे हैं अब निकलेंगे एक मिनेट जब पर तो चलो चलते हैं फिर तो अभी हम चंग मांक से बुजर रहे हैं और जहरे पर लगना शुरू हो गया है ठंड बिल्कुल तो थंडी थंडी हवाई चल रही है वजा रहा रहा है रास्ता भटक है लेकिन जो भी हो मजा रहा है तो गाइस राइड नाव यह आर इन गुल्मार्क व्यूटी देख लो आफ बड़ी है विल्कुल एक तम तूरेस काफी है यहां पर अभी यहां पर रुके हैं थोड़ा सा काम है काम किस चीज़ का है वो भी मैं आपको दिखाता हूं यह देख रहे हैं एटीवी तो भाई लदाक से इधर एटीवी बनाने के लिए पहुंचे हैं दो को हम वो बंदा है एटीवी बना रहा है गाड़ी के अंदर गाड़ी एटीवी का सामान है उसको बना के लेके जाना है आप देख सकते हो संदरता जो है ना बर्पूर भरी भी मौसम बिल्कुल चिल हो रहा है और आप लोग एटीवी लेके जाते हुए, टूरेज भी काफी नजार आ रहे हैं गोड़े नजार आ रहे हैं और यांपर यह ताफी हटीवी अच्छा नजारा है है उन्हेक्र हीं हुझ्ः तो अइत गारी पे चड़ गया है हाँ चलाना इसको इसको चलाना तो फ्यूल पंप इस हालत में है देखा आप इसका मोटर पूरी तरह से खराफ हो चुका है आप जैसे की देख रहे हो अभी इसको खोला गया और यहालत हो गयी तो अभी जुगार करने को बोला है आप देखते हैं क्या होता है गाड़ियां लगे वी यहां पर सारी जो रिप क्या हुआ है क्या हुआ है का जा रहो है इदर देखो इदर देखो हां रूमने जा रहो ठीक जाओ तो गाइस बच्चा नहीं मान रहा था इसको राइट दो मर्दवा कराना पड़ रहा है अभी बजा आएगा ना भिडू अभी तो यह है कि वही जान पेचान के लोग कि इसलिए प्री राइड भो पा रहा है तो इसको थोड़ा था गुमाने के लिए ले जा रहा है पीछी ले लेता है मज़ा है अधर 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 गुमा की वादी हो और साद में चाय और प्राठा आलू के प्राठा कुछी अलग ही समा बनता है वही आपको जो दुकान दिख रही है यह जो है सेकनेंड कपड़े हैं जो की उस छोर पर वहां पर जो है स्नो में जाने के लिए क्योंकि ठंड तो यहां भी हो रही है आगे तो और ज्यादा ठंड हो रही होगी इस वजह से यहां पर किराए पर यह कपड़े मिलते हैं यूते कपड़े सारे कुछ कौर्ट हो गया और सारा कुछ ये टूरिस ले रहे हैं हम तो जा नहीं रहे हैं तो हमें क्या लेना या आगे से जहूर भाई और हुदेफ आ रहा है इदर से ओ आस्ते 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 कि आइस आप सोज रहोगे यार गुल माग आया लेकिन कहीं कुछ दिखाए नहीं तो दिखाने के लिए टाइम नहीं मेरे पास काम से आया था सो काम अभी अधूरा है भी भाई ने बोलाई कि यार कल परसू तक जुगाड कर देंगे तब तक देखते हैं क्या होता है तो बाक अधिनेगर पर कहां पंके चलाने पड़ रहे हैं और यहां पर ठन पड़ रही है तो होपसो आपको यडियो पसन आयो अगर पसन है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट्स कीजिए अपना बहुत खायल रखे अपने घरवालों के खायल रखे आपने आस पास सफाई